हेलो फ्रेंड्स बेल्ल कम बेक टू मैं चैनल हैपी बिंग्स आज की वीडियो में हम वेजिटेवल चीला बनाएंगे जो बच्चों से लेकर बड़ों तक बूड़े तक सबको पसंद आएगा मुड़े चीला बनाना शुरू करते हैं मैं एन थोड़े सी बटर और ये गाजर ले लिया है तकड़ों में कटकर के मिक्स आर में और थोड़े सी टमाणच प्याज और हरी मिर्ज थोड़ा सा अद्रक और ये थोड़ी सी मैं बेबी मेती डाल रही हूं इसमें और पालक भी डाल सकते हैं आप अपनी मन पसंद की सबजिया एड़ कर सकते हैं और इसी मिकसजार में हम 6-7 चमच बेसन डाल रही हूं यहाँ पर मैं मैं यहाँ चोटी वाली आदी चमच नमक डाल रही हूं आप अपने स्वात गयाँ सा कम जादा कर सकते हैं थोड़ी बच्चे के लिए बना रही हूं और थोड़ी मिर्च पाउडर ये तो आदग कप मैंने यह पानी यूज़ किया है अब इन सबी चीज़ों को अच्छे से मिक्सर में पीस लेते हैं और एक पेश्ट तयार कर लेते हैं अब यहां पर मैंनी तावा गरम कर लिया है और गरम हो जाने के बाद तभी को अच्छे से चिकना करने के बाद एक चम चाहिए पेस्ट लेकर दीरे-दीरे उस पर फैला देंगे इस तरह से जिस तरह से वीडियो में दिख रहा है उपर से चीली का कलर है जो वो चेंज हो गया है आप देख सकते हो बदल गया है तो हम दीरे-दीरे इसको पलट देंगे अराम से अच्छे से सिक चुका है आप दूसरी तरफ से भी हम इसको सेक लेंगे अगर चीला चिपक रहा है तो आप उसमें बेसन और मिला लीजिए इस तरह से चीला को दोनों तरफ से अच्छे से से शेक लेजिए और यह हमारा चीला बनका त्यार हो गया है इसी तरह से सारे चीला बना लेजिए थैंक्स फर वाचिंग फ्रेंड्स लाइक हैं सब्सक्राइब मैं चैनल